Health care के ऑथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि नया अपडेट आपको मिलता रहे।
दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr K K Pandey और आपका इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे एसिड हाइड्रोसियानिकम के बारे में। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों तीते बादाम, सीताफल के बीज, बेर की गुठली आदि में और पीच वृक्ष के पत्तों में जो एक तरह का तेज विषैला पदार्थ रहता है, यह वही विष है। इसकी एक बूंद से क्षण भर में किसी जीव का जीवन नष्ट हो सकता है, परंतु यही शक्तिकृत यानी पोटेंटाइज होने पर हैजा की अंतिम अवस्था में और अकड़न, धनुषटंकारी यानी टिटेनस और हृदय पिंड यानी हृदय की बीमारी इत्यादि में बहुत समय मुर्दे में जान डाल देता है। इसी का दूसरा नाम है प्रूसिक एसिड। हैजा एकाएक नाड़ी छूटकर सारा शरीर बर्फ की तरह ठंडा और पाखाना, पेशाब, वमन सभी बंद हो गए हों, सांस छोड़ने में बहुत कष्ट हो। यहाँ पे इसको हम कंपेयर कर सकते हैं सांस लेने में कष्ट। अगर सांस लेने में कष्ट तो वहाँ पे आर्सेनिक देते हैं, और सांस छोड़ने में कष्ट, ये दोस्तों समझने की चीज़ को समझिएगा। सांस छोड़ने में, सांस लेना और सांस छोड़ना दो अलग अलग चीज़ होती है। तो यहाँ पे सांस छोड़ने में कष्ट होता है इस मेडिसिन में। इत्यादि लक्षण वाले हैजा में शीत आ जाने की अवस्था में यह अधिक लाभ करता है, परंतु यह भी देखा जाता है कि इसकी क्रिया ज़्यादा देर तक नहीं ठहरती। ऐसी अवस्था में cyanide of potash अधिक लाभ करता है और उससे अस्थायी लाभ भी दिखाई देता है। डॉक्टर सुसलर का कहना है पैरालिटिक अर्थात पाक्षाघातिक जाति के हैजा में जहां एकाएक दो चार बार ही दस्त कै होकर नाड़ी दब जाती है, सारा शरीर बर्फ की तरह ठंडा हो जाता है या नीला पड़ जाता है, रोगी मुर्दे की तरह सुन्न होकर पड़ा रहता है, वहां hydrocyanic acid प्रयोग करना चाहिए। पर हम लोग इन सब लक्षणों में कैम्फर से अधिक फायदा होते देखते हैं। सारांश यह है कि हृदय की गति, नाड़ी क्षीण, हृदय की गति तेज होना, नाड़ी क्षीण होना और असमय हृदय और फेफड़े में रक्त इकट्ठा होना, वहाँ बहुत अधिक दर्द, पहले खींचन, उसके बाद पेशियों में बहुत सुस्ती, बिल्कुल बेहोशी का भाव हो जाना, उद्वेग होना पेशेंट के अंदर, सांस में कष्ट, गले में घड़घड़ शब्द होना, हृदय का एकाएक सुस्त पड़ जाना, सारा शरीर बर्फ की तरह ठंडा हो जाना इत्यादि hydrocyanic acid प्रयोग के विशेष लक्षण हैं। Cyanide potash acid hydrocyanide cyanicum की भांति यह भी तेज विष है।
दोस्तों, यह एक मेडिसिन है साइनाइड पोटास, इसका ध्यान रखिएगा। किसी बीमारी में बहुत अधिक श्वास कष्ट, दम रुकने की तरह भाव, हिमांग, नाड़ी का लोप हो जाना, रोग का एकाएक आक्रमण, देखते देखते रोग के उपसर्ग बढ़ जाना इत्यादि लक्षण रहने पर इससे बहुत फायदा होता है। हैजा की शीत वाली और नाड़ी लोप वाली अवस्था में यदि श्वास में कष्ट हो तो इससे उपचार होने की विशेष संभावना तो है ही, उसके अलावा प्रतिक्रिया आरंभ होकर रोगी जब धीरे धीरे आराम होने की ओर बढ़ रहा हो, उस समय यदि एकाएक श्वास की तकलीफ पैदा हो जाए और रोगी की हालत फिर बिगड़ जाए, मृत्यु की संभावना दिख पड़ने लगी हो, तो तुरंत इसका प्रयोग करना चाहिए। कितने ही चिकित्सकों का कहना है कि इसके 6x विचूर्ण के क्रम से ही जल्द फायदा होता है। कोबरा या नैजा, यह भी हैजे की हिमांग अवस्था की उत्तम दवा है। हैजा की हिमांग अवस्था, हिमांग यानी बर्फ जैसी अवस्था हो जाए, ऊर्ध्व श्वास चलने लगे, श्वास प्रश्वास की क्रिया बहुत जल्दी जल्दी हो और हृदय बहुत जोर जोर से चलता हो, तो इसका प्रयोग कर रोगी को काल के कराल गाल से लौटाया जा सकता है। लैकेसिस भी इसी अवस्था की एक लाभदायक दवा है। प्रभेद, भेद क्या है ये नैजा अध्याय में मिलेगा आपको। फुसफुस का पक्षाघात, फुसफुस यानी फेफड़ा, फेफड़े का पैरालिसिस हो जाए, ओठ नीले दिखाई देते हो, वहां पे कोबरा या नैजा बहुत अच्छा काम करती है। धनुष टंकार, धनुष टंकार यानी टिटेनस, शरीर लकड़ी की तरह कड़ा हो जाता है, माथा, पीठ और धनुष का की तरह टेढ़ा हो जाता है, सांस देर से चलती है, जबड़े अटक जाते हैं, मुंह में फेन भर जाता है और गर्दन में खिंचन होती है। वक्षस्थल में खिंचन अगर हो तो वहाँ पे सैक्यूटा विरोसा दिया जाता है। सैक्यूटा का रोगी टकटकी लगाकर देखता रहता है, बेहोशी जल्दी जल्दी आती है। hydrocyanic acid की बेहोशी ज़्यादा देर तक ठहरती है। ये अंतर है। मिर्गी, असली मिर्गी नहीं किंतु मिर्गी की तरह की बेहोशी और खींचन। खींचन आरंभ होने के पहले वमन यानी उल्टी होना, जी मिचलाना, मुंह में पानी भराना इत्यादि कई लक्षण रहते हैं। दांत लग जाता है, मुंह से फेन निकलता है, आंख की पुतली स्थिर हो जाती है या बड़ी हो जाती है। ये लक्षण है मिर्गी के हाइड्रोसाइनिकम के अंदर।
खांसी, हृदय की बीमारी के साथ खांसी का होना और यक्षमा रोगियों यानी टीबी के रोगियों की सूखी खुसखुसी खांसी में एसिड हाइड्रो लाभदायक है। एसिड हाइड्रो दोस्तों यानी कि एसिड हाइड्रोसाइनिकम, ये समझिएगा। यक्षमा की खांसी अगर रात में बढ़े और खांसी के साथ साथ थोड़ा बलगम और उसमें खून के छींटे मिले हुए हैं तो लारोसिरस से लाभ होगा। अकड़न, इस रोग में अगर ऊपर बताए धनुष टंकार के सब लक्षण या थोड़े लक्षण मिले तो hydrocyanic acid का व्यवहार करना चाहिए। शूल का दर्द यानी पेट का दर्द, कोलिक, गैस्ट्रेलिया या पाकाशय का शूल, पेट में जोर का दर्द होना, थोड़ा खाली होते ही दर्द का बढ़ जाना। हृदय रोग, कलेजे में बहुत धड़कन, नाड़ी कमजोर और असम, सारा शरीर ठंडा, कलेजे में तकलीफ देने वाला दर्द, एंजाइना पेक्टोरिस यानी हृदय का शूल, हृदय का दर्द, ऐसी कंडीशन में यह अच्छा काम करती है। ज्वर, किसी भी ज्वर में यदि अचानक नाड़ी छूटकर रोगी की हालत खराब हो जाए तो सबसे पहले hydrocyanic acid को ध्यान में रखना चाहिए। विषक्रियानाशक, अमोनियम कार्ब, कैम्फर, ओपियम इसकी विषक्रिया नाशक औषधि है। इसका जो इस्तेमाल किया जाता है वह 3x potency से लेकर के 30 पोटेंसी तक इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों ये सारी जानकारी रही आज हाइड्रोसाइनिकम के बारे में, hydrocyanic acid के बारे में। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आज की जानकारी से आप लोगों को ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। यह बहुत ही बेहतरीन दवा है दोस्तों इन सारी चीज़ों की, जो कि बड़े भयंकर बीमारियां हैं। तो ऐसी कंडीशन में जब भी इस दवा के लक्षण मिले तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और आप इससे अपना फ़ायदा ले सकते हैं दोस्तों, या कई सारे मरीजों को आप इसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं इसके आगे एक और नई जानकारी के साथ में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार दोस्तों।